नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है रेडियो जई ये पांस सेकेंड में डिक्टेशन लिखने के लिए इस्थानिय निकायों में आरक्षण को लेकर सरकार्ण और न्याय पालिका के बीच खींचतान एक इस्थाई समस्या बनती जा रही है ताजा मामला देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश का है इलाहाबाद उच्च न्यायाले की लखनव बेंच ने बिना OBC आरक्षण के चुनाव कराने का आदेश पारित कर दिया जवाब में उत्तर प्रदेश सरकार ने साफ कर दिया की राज्य में अन्य पिछडे वर्ग को आरक्षण दिये बिना चुनाव नहीं कराए जाएंगे जरूरी हुआ तो राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ड में भी अपील करेगी उच्च न्यायाले के निरणय के बाद राज्य सरकार ने जो रवया अपनाया है उससे राज्य में इस्थानिय निकाय चुनाव होने को लेकर एक बार फिर संशय खड़ा हो गया है बेशक यह मामला उत्तर प्रदेश तक सीमित हो लेकिन इस्थानिय निकाय चुनाव में आरक्षण को लेकर अनेक राज्य इसी तरह के विवादों में उल्जहे हुए हैं उत्तर प्रदेश में इस्थानिय निकायों का कार्यकाल पूरा होने को है लेकिन लगता है कि अभी यह मामला अदालती लडाई में उल्जहा रहने वाला है पहरा देश की सबसे बड़ी महानगर पालिका मुंबई में फरवरी 2017 में चुनाव हुए थे नियमों के अनुसार फरवरी 2022 में वहां चुनाव हो जाने चाहिए थे पिछले तीन दशक में यह पहला मौका है जब मुंबई महानगर पालिका निर्वाचित जनप्रतिनिधियों की जगह प्रशासक द्वारा चलाई जा रही है मुंबई में भी OBC को आरक्षन दिये जाने को लेकर विवाद पैदा हुआ है सवाल यह है कि देश के अनीक राज्यों में आरक्षन को लेकर टकराव क्यों है क्या इसे लेकर नियमों में पारदर्शिता नहीं है या फिर वोटों की राजनीत के कारण यह मुद्धा विवादों के गहरे में आता है यदि हाँ तो क्या हर बार अदालत ही इस बारे में फैसला लेगी क्या केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, राजनीतिक दल और चुनाव आयोग इसका इस्थाई हल नहीं निकाल सकते सवाल अनेक हैं लेकिन जवाब समय पर नहीं मिल पाते लोकसभा और विधानसभा चुनावों में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती को मिले आरक्षन को लेकर विवाद नहीं होता है लेकिन पिछले कुछ सालों में अनेक राज्यों में O.B.C. आरक्षन के मुद्धे पर सरकार और न्याय पालिका के बीच टकराव बढ़ने लगा है जरूरत इसका इस्थाई हल खोजने की है इस्थानिय निकाय बिना जन प्रतिनिधियों के क्यों काम करें इस्थानिय निकायों का कार्यकाल पूरा होने तक भी ऐसे विवादों का हल क्यों नहीं निकल पाया इसके लिए आखिर किसी की जिम्मेदारी तो तैक की जानी चाहिए लोग तंत्र में चुनावों को विवाद का विशय बनाने से बचने की जरूरत है अब रेडी हो जाए इस डिक्टेशन को थोड़ा और फास्ट स्पीड में लिखने के लिए इस्थानिय निकायों में आरक्षण को लेकर सरकार और न्याय पालिका के बीच खींचतान एक इस्थाई समस्या बनती रही है ताजा मामला देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश का है इलाहबाद उच्च न्यायाले की लखनव बेंच ने बिना OBC आरक्षण के चुनाव कराने का आदेश पारित कर दिया जवाब में उत्तर प्रदेश सरकार ने साफ कर दिया की राज्य में अन्य पिछडे वर्ग को आरक्षण दिये बिना चुनाव नहीं कराये जाएंगे जरूरी हुआ तो राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में भी अपील करेगी उच्चिनियायाले के निर्णय के बाद राज्य सरकार ने जो रवया अपनाया है उससे राज्य में इस्थानिय निकाय चुनाव होने को लेकर एक बार फिर संशय खड़ा हो गया है बेशक यह मामला उत्तर प्रदेश तक सीमित हो लेकिन इस्थानिय निकाय चुनाव में आरक्षण को लेकर अनेक राज्य इसी तरह के विवादों में उल्जे हुए है उत्तर प्रदेश में इस्थानिय निकायों का कार्यकाल पूरा होने को है लेकिन लगता है कि अभी यह मामला अदालती लड़ाई में उल्जा रहने वाला है पहरा देश की सबसे बड़ी महानगर पालिका मुंबई में फरवरी 2017 में चुनाव हुए थे नियमों के अनुसार फरवरी 2022 में वहां चुनाव हो जाने चाहिए थे पिछले तीन दशक में यह पहला मौका है जब मुंबई महानगर पालिका निर्वाचित जन प्रतिनिधियों की जगह प्रशासक द्वारा चलाई जा रही है मुंबई में भी OBC को आरक्षण दिये जाने को लेकर विवाद पैदा हुआ है सवाल यह है कि देश के अनेक राज्यों में आरक्षण को लेकर टकराव क्यों है क्या इसे लेकर नियमों में पार दर्शिता नहीं है या फिर वोटों की राजनीति के कारण यह मुद्दा विवादों के घेरे में आता है यदि हाँ तो क्या हर बार अदालत ही इस बारे में भैसला लेगी क्या केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, राजनीतिक दल और चुनाव आयोग इसका इस्थाई हल नहीं निकाल सकते सवाल अनेक है लेकिन जवाब समय पर नहीं मिल पाते पहरा, लोकसभा और विधानसभा चुनावों में अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जाती को मिले आरक्षण को लेकर विवाद नहीं होता है लेकिन पिछले कुछ सालों में अनेक राज्यों में OBC आरक्षण के मुद्धे पर सरकार और न्यायपालिका के बीच टकराओ बढ़ने लगा है जरूरत इसका इस्थाई हल खोजने की है इस्थानिय निकाय बिना जन प्रतिनिधियों के क्यों काम करें इस्थानिय निकायों का कार्यकाल पूरा होने तक भी ऐसे विवादों का हल क्यों नहीं निकल पाया इसके लिए आखिर किसी की जिम्मेदारी तो तैक की जानी चाहिए लोकतंत्रों में चुनावों को विवाद का विशय बनाने से बचने की जरूरत है उमीद है आपने डिक्टेशन लिख लिया होगा यदि आप नहीं लिख पाए है तो परिशान नहीं होना आपको दोबारा प्रयास करना है और यदि आपका छूट रहा है तो आपको कठिन वर्ट्स दोड़ने पड़ेंगे या फिर जहां आपकी पैंसे लिख अटक जाता है उन वर्ट्स को दोड़िए और उनकी प्रैक्टिस अलग से करिए और फिर लिखने का प्रयास करिए उमीद है जल्द ही आप ये प्रोसेस अपनाएंगे और पूरा-पूरा डिक्टिशन लिख पाएंगे that's all, thank you